नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में।
सर्दियों में सबसे ज़्यादा होने वाली कुल मिला के 11 बीमारियाँ और आखिर में ये बीमारियाँ हमें क्यों होती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम खास तौर पर सर्दियों के मौसम में होने वाली 11 प्रॉब्लम्स के बारे में आपको बता रहे हैं, जिन पर हमारा कोई खास ध्यान नहीं जाता है, लेकिन हम में से अधिकतर लोग ऐसे होते हैं जिनको ये 11 प्रॉब्लम ज़रूर होती है और ख़ास करके विंटर यानी कि सर्दियों के मौसम में। तो दोस्तों, ऐसा होता क्यों है, इसी की जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसे सुनना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वजह को जानकर और इन प्रॉब्लमों के बारे में जानकर आप भी इनके बारे में सतर्क रह सकते हैं और इनसे बच सकते हैं। तो चलिए बताते हैं आपको वो प्रॉब्लम कौन-कौन सी है और उनके कारण क्या-क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहली प्रॉब्लम आती है होंठ और जुबान की। जी हाँ, ठंडी हवा और शुष्क मौसम के चलते हमारे होंठ सूखने लगते हैं। ऐसा होने पर हम बार-बार अपनी जुबान होठों पर फेरने लगते हैं। इसकी लार होठों को कुछ देर तक राहत तो दे देती है, लेकिन इसमें मौजूद एंजाइम होठ या त्वचा के लिए अच्छे बिल्कुल भी नहीं माने जाते। ये न सिर्फ आपके होठ या त्वचा पर नेगेटिव असर डालते हैं, बल्कि आपको बीमार भी रखते हैं। तो इस चीज़ को आप बार-बार ना दोहराएं कि अपनी जुबान को अपने होठों पर सर्दियों के मौसम में खास करके बार-बार ना फिराएं। दोस्तों, दूसरी प्रॉब्लम आती है दांतों में दर्द के रूप में। जी हाँ, अगर आपके दांत सेंसिटिव है तो कोल्ड ड्रिंक या ठंडी चीज़ों को पीने से आपके दांतों में आपको दर्द हो सकता है। ठंडी हवाएं भी ओरल सेंसिटिविटी को ट्रिगर करती है। खास तौर से अगर आपको दांतों में hair line fracture, crown bridge या फिर मसूड़ों से जुड़ी पीरियडोंटल डिजीज हो, ऐसी दिक्कत होने पर आपको डेंटल एक्सपर्ट से राय ले लेनी चाहिए। दोस्तों, अगली प्रॉब्लम है हाई ब्लड शुगर। जी हाँ, सर्दी के मौसम में हाई ब्लड शुगर के रोगियों को सेहत पर खास ख्याल रखना चाहिए। एक एक्सपर्ट कहते हैं कि ज़्यादा ठंडा या गर्म तापमान होने पर शरीर से कोर्टिसोल जैसे स्ट्रेस हार्मोन रिलीज होने लगते हैं। ये इंसुलिन प्रतिरोधी में योगदान दे सकता है। डायबिटीज़ के रोगियों को इस मौसम में कम से कम एक बार खून में शुगर लेवल की जांच जरूर करा लेनी चाहिए। अगली प्रॉब्लम है बेली फैट। दोस्तों, बॉडी में मौजूद वाइट फैट को सेहत के लिए अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शरीर में एक ब्राउन फैट भी होता है। ये फैट सर्दियों में आपकी कैलोरी को बर्न करके शरीर को गर्म रखने का काम करता है। एक एक्सपर्ट कहते हैं कि सर्दियों में एक्सरसाइज करके ब्राउन फैट को बढ़ाया जा सकता है। दोस्तों, अगली प्रॉब्लम है ड्राई स्किन। जी हाँ, सर्दी के मौसम में लोगों को ड्राई स्किन और होंठ फटने की समस्या होने लगती है। दरअसल ये शरीर में पानी की कमी की वजह से होती है।
गर्मियों में ज़्यादा प्यास लगने की वजह से हम पानी पीते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं सर्दियों में भी हमारे शरीर को पानी की उतनी ही ज़रूरत होती है। पानी की कमी अगर हमारे शरीर में होगी तो बॉडी डिहाइड्रेट होने लगती है, जिसका असर स्किन और हेल्थ पर देखने को मिलता है और ये नेगेटिव असर के रूप में बदल जाता है। अगली प्रॉब्लम होती है दोस्तों माइग्रेन के रूप में। जी हाँ, विटामिन डी की कमी की वजह से माइग्रेन जैसी समस्या आपको देखने को मिल सकती है। एक एक्सपर्ट कहते हैं कि सर्दियों में शुष्क मौसम बॉडी में डिहाइड्रेशन को ट्रिगर कर सकता है। डिहाइड्रेशन से माइग्रेन का जोखिम काफ़ी बढ़ सकता है। अगली प्रॉब्लम है मांसपेशियों का सख्त हो जाना। जी हाँ, गर्मियों के मौसम में हमारा शरीर काफ़ी गर्म रहता है, जबकि सर्दियों में काफ़ी ठंडा और सख्त हो जाता है। इस मौसम में हमारा ब्लड फ्लो और सर्कुलेशन भी कम हो जाता है। सर्दियों में इसे ठीक रखने के लिए हमें शरीर को ज़्यादा एक्टिव रखने की ज़रूरत है और एक्टिव रखने से मतलब ये है कि आप शरीर बॉडी को कम से कम कुछ ना कुछ काम ज़रूर करने दें, कुछ एक्सरसाइज करते रहें, कुछ टहलते रहें। बॉडी को बिल्कुल ही ऐसा ना करें कि बिल्कुल ही आप रिलैक्स हो जाएं। दोस्तों अगली प्रॉब्लम है आर्थराइटिस। जी हाँ, सर्दियों में अक्सर लोगों को हड्डियों और जोड़ों में दर्द जैसी समस्याएं देखने को मिलती रहती है। आर्थराइटिस के मरीजों में ये दिक्कत ज़्यादा देखी जाती है। आप यकीन करें या ना करें, लेकिन ये परेशानी ठंड की वजह से नहीं बल्कि बेरोमेट्रिक प्रेशर की वजह से होती है। कोशिकाओं में एटमोस्फेरिक प्रेशर के बदलाव के चलते आर्थराइटिस के मरीजों को ये दिक्कत ज़्यादा होने लगती है। लेकिन अधिकतर लोग सोचते हैं कि आर्थराइटिस की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा ठंड में देखने को मिलती है, जो कि बिल्कुल गलत है। दोस्तों अगली प्रॉब्लम है त्वचा में झुर्रियों के रूप में। जी हाँ, सर्दियों में ह्यूमिडिटी कम हो जाती है, सेल्स रिन्यूअल बढ़ जाता है, ठंडी शुष्क हवाएं चलती है, सूर्य की जो अल्ट्रावायलेट किरण होती है उससे सीधा संपर्क होने लगता है, डाइट और एक्टिविटी में अचानक बदलाव आ जाता है। ये जो सभी कारण है ना, इसकी वजह से हमारी स्किन में सर्कुलेशन कम हो जाता है और वो अपना फ्रेश ग्लो खोने लगती है। इसी की वजह से सर्दियों में खास तौर पर झुर्रियों की समस्या सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। अगली प्रॉब्लम है अस्थमा। जी हाँ, सर्दी के मौसम में कोल्ड और फ्लू जैसी बीमारियों का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है। इस मौसम में अस्थमा यानी कि सांस लेने में तकलीफ काफ़ी देखी जाती है। एक एक्सपर्ट कहती हैं कि घर में धूल के कण, जानवरों की रूसी और फंगस जैसी इंडोर एलर्जी भी अस्थमा की दिक्कत को ट्रिगर करती है और उसे बढ़ाती है। अगली प्रॉब्लम होती है दोस्तों स्नो ब्लाइंडनेस। जी हाँ, सूर्य की जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती है वो सर्दी और गर्मी दोनों ही मौसम में इंसान के लिए ज़्यादा खतरनाक मानी जाती हैं। लेकिन क्या आप इस बात को भी जानते हैं कि बर्फ़ से परावर्तित होने वाली सूरज की अल्ट्रावायलेट किरणें हमारी आंखों पर बहुत बुरा असर डालती है। इससे कैंसर और स्नो ब्लाइंडनेस जैसी जो समस्या होती है उसका खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। इसलिए हेल्थ एक्सपर्ट खास तौर पर कहते हैं कि ड्राइविंग के दौरान यूवी ब्लॉकिंग सनग्लासेस यानी कि चश्मे को जरूर पहने इस प्रॉब्लम से बचने के लिए।
तो दोस्तों ये थी कुल मिला के वो प्रॉब्लम जो कि सर्दियों में सबसे ज़्यादा हो सकती है और क्यों हो सकती है इसका भी रीज़न हमने आपको बताया, किस किस तरीके से इससे आप बच सकते हैं ये भी आपने जाना। तो दोस्तों यही थी एक और ख़ास जानकारी आप सभी लोगों के लिए कुल मिला के हेल्थ के मामले में। तो दोस्तों यही थी जानकारी जो थी ख़त्म। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।